हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे और अपने घर पर सुरक्षित होंगे। मैं ज्योति आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल studypoint पर, जहां पर हम पढ़ते हैं mathematics for BSc 1st year. And इस क्लास में बच्चों हम डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में जो कि आपके 2019 में, 18 में एंड 17 में पूछे जा चुके हैं। ठीक है, बाकी के जितने भी आपके क्वेश्चन हैं जो कि प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं बच्चों, आपकी बुक्स में आगे लिखा हुआ होता है कि ये इस वाले ईयर में आए हुए हैं, ये इस वाले ईयर में आए हुए हैं, तो आपको उन सभी क्वेश्चंस की अच्छे से प्रैक्टिस करनी है। ठीक है, अदरवाइज मैंने कंप्लीट बुक में से सभी क्वेश्चंस निकाल दिए हैं जो भी आपके 2019 में आए हुए हैं, 18 में और 17 में, उनको अलग-अलग कलेक्ट करके नोट्स बना दिए हैं जिनको मैं आपको इस वाली वीडियो में प्रोवाइड कराऊंगी। ठीक है, नोट्स आपको चैप्टर वाइज प्रोवाइड होंगे, यानी कि जैसे आपका कोई भी चैप्टर होगा, देखिए कल आपकी जो सेकंड यूनिट थी, सेकंड यूनिट में आपका चैप्टर कंप्लीट हो रहा था डिफरेंशिएबिलिटी पे, तो वहाँ तक मैं आपको नोट्स प्रोवाइड करा चुकी थी। आज उसे नेक्स्ट यूनिट जो है आपकी थर्ड यूनिट, उसके चैप्टर्स करेंगे। ठीक है, तो उसमें आपका फर्स्ट चैप्टर है मोर अबाउट डिफरेंशिएबिलिटी, तो उसमें जो 2019 में क्वेश्चंस आए हुए हैं बच्चों वो यहाँ पे लिखे हुए हैं आप सभी के सामने। एंड ध्यान रखना जिन क्वेश्चंस पे लिखा हुआ है वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है, वो क्वेश्चंस आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ने हैं। ठीक है, एंड थ्योरम्स के आगे मैंने लिखा हुआ है जिनका स्टेटमेंट एंड प्रूफ दोनों पूछा जाता है, उनके सामने स्टेटमेंट एंड प्रूफ लिखा हुआ है, और जिनमें ओनली स्टेटमेंट पूछा जाता है उनमें ओनली स्टेटमेंट लिखा हुआ है। ठीक है, एंड बाकी के कुछ क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट जो कि आपके इन ईयर्स में आए हुए हैं, क्योंकि मोस्टली बीएससी में क्या होता है कि जो आपके लास्ट 3 टू 4 ईयर्स के जो भी क्वेश्चंस होते हैं उनमें से क्वेश्चंस आने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा होती है। ठीक है, बाकी आप कोशिश करना कि 13 तक के तो कर ही लो। ठीक है, एंड उसके बाद में बाकी के जो भी क्वेश्चंस आए हुए हैं, एक चीज़ का ध्यान रखना बच्चों, जो भी प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चंस हैं वो तो आपको करने ही करने हैं, बाकी इनका और थोड़ा अच्छे से तैयारी कर लेना। ठीक है, सो एक बार इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद में बच्चों चैप्टर आता है सक्सेसिव डिफरेंशिएशन। देखिए बच्चों ज़्यादा टफ चैप्टर नहीं है, ये इजी है, कंप्लीट चैप्टर आपका फॉर्मूला बेस्ड है, यानी कि अगर इस आपको इस वाले चैप्टर के फॉर्मूले अच्छे से आ गए तो उसके बाद में आपको इस वाले चैप्टर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। सेम सक्सेसिव डिफरेंशिएशन है एंड इसके बाद में एक चैप्टर है आपका एक्सपेंशन ऑफ फंक्शंस, वो भी कंप्लीट आपका बच्चों फॉर्मूलों के ऊपर ही बेस्ड है। अगर आपको इन चैप्टर्स के फॉर्मूले अच्छे से याद है तो आपके क्वेश्चंस बिल्कुल भी गलत नहीं होंगे, अदरवाइज अगर आपको फॉर्मूले में डाउट होगा तो आपके क्वेश्चंस गलत होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। ठीक है, सो इसमें बच्चों एक तो क्वेश्चंस हैं, एग्जाम्पल्स हैं। देखिए मैंने आपको कल भी बताया था और आज भी बता रही हूँ कि जितने भी क्वेश्चंस मैं आपको प्रोवाइड करा रही हूँ, ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ एग्जाम्पल्स हैं या फिर ऐसा है ये क्वेश्चंस हैं, ये एग्जाम्पल एंड क्वेश्चंस दोनों में से मिक्स है बच्चों। ठीक है, सो आपको अच्छे से प्रिपरेशन करनी है, बाकी आपकी बुक में देख लेना कि कौन सा एग्जाम्पल है एंड कौन सा क्वेश्चन है। देखो बच्चों एग्जाम्पल मैंने आपको बोल रखा है, आपको अपने आप करने हैं। अगर किसी भी एग्जाम्पल में कोई भी डाउट आता है तो आप कमेंट कर देना कि मैम इस वाले एग्जाम्पल में डाउट आ रहा है, तो मैं उसको आपको समझा दूंगी किसी दिन डाउट क्लास लेके। अदरवाइज क्वेश्चंस मैंने आपको सभी कराए हुए हैं। ठीक है, सो आप वहाँ से कर लेना बिकॉज़ अब इतना टाइम नहीं रह गया है कि मैं आपको क्वेश्चंस भी प्रोवाइड करा दूँ, उनका सॉल्यूशन भी मतलब, ठीक है। सो यहाँ पे सक्सेसिव डिफ्रेंशिएशन के कुछ क्वेश्चन है जो कि 2019 में पूछे जा चुके हैं, एक बार इनको स्क्रीनशॉट ले लीजिए इनका। सक्सेसिव डिफ्रेंशिएशन में ही बच्चों इससे आगे देखिए क्वेश्चन नंबर फोर तक वहाँ तक थे, ये question number fifth six and seventh है, एक बार इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। एंड ध्यान रखना बच्चों इसमें वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपकी जो लेबनीज थ्योरम है, इसका स्टेटमेंट एंड प्रूफ दोनों ही आते हैं एंड दोनों काफ़ी अच्छे से मैंने आपको कराए हुए हैं, ठीक है। सो आप वहाँ से कर सकते हो, ठीक है। तो लेबनीज थ्योरम का स्टेटमेंट एंड प्रूफ दोनों ही आपको अच्छे से करना है, काफ़ी बार पूछा जा चुका है बच्चों ये क्वेश्चन पेपर में, ठीक है। सो, उसके बाद में आपका चैप्टर आता है एक्सपेंशन ऑफ फंक्शंस, तो इसका भी एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसमें जितने भी क्वेश्चंस आपके आए हुए हैं टोटल एट क्वेश्चन है। देखिए बच्चों इसके बाद में चैप्टर है इनडिटर्मिनेट फॉर्म्स, बहुत ही ज़्यादा इजी चैप्टर है, बिल्कुल भी टफ नहीं है। इसमें कौन सा फॉर्मूला अप्लाई होना है, मोस्टली एक्सरसाइज में यूज़ होगा आपका एल हॉस्पिटल रूल, जो कि कौन सी इनडिटर्मिनेट फॉर्म के लिए यूज़ होता है। अगर आपकी फॉर्म बन रही है जीरो अपॉन जीरो या फिर इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी, तो उस कंडीशन में आपको कौन सा फॉर्मूला लगाना होता है, एल हॉस्पिटल रूल, ठीक है। तो उसमें क्या होता है, आपको डिफ्रेंशिएशन करना होता है सभी टर्म्स का अलग अलग। तो ज़्यादा टफ चैप्टर बिल्कुल भी नहीं है, अगर आप पे डिफ्रेंशिएशन अच्छे से आता है तो आप इस चैप्टर को ईजिली कर सकते हो। सो ये भी आपकी चॉइस में है एक चैप्टर जिसको आप इजीली कर सकते हो। अगर आपने अभी तक एग्जाम की से पहले बच्चों ये वाला चैप्टर नहीं किया है तो इसको कर लेना, बहुत ईजी चैप्टर है, बहुत जल्दी हो जाएगा एंड आसानी से आपको समझ में भी आ जाएगा, ठीक है। तो इसके ये कुछ क्वेश्चन है जो आपके 2019 में पूछे जा चुके हैं। एंड जैसा कि मैंने आपको कल भी बताया था कि बच्चों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि जो मैंने 2019 में बता रही हूँ मैं वे ओनली 2019 में पूछे गए हैं, नहीं जी, ये आपके इससे भी अलग अलग कितने ही आपके ईयर्स में पूछे जा चुके हैं पहले भी, ठीक है। सो लास्ट टाइम ये 2019 में पूछे गए थे, इसलिए मैंने 2019 में लिखे हुए हैं, तो आपको ये सभी कर लेने हैं अच्छे से, ठीक है। एक बार इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। उसके बाद में बच्चों देखिए यहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं 2018 में जो आपके आए हुए हैं। फर्स्ट पहले चैप्टर मोर अबाउट डिफरेंशिएबिलिटी, इसके टू क्वेश्चन है जो 2018 में पूछे गए हैं। एंड उसके बाद में सक्सेसिव डिफरेंशिएशन चैप्टर है, एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। सो यहाँ से देखिए बच्चों चैप्टर आपका सक्सेसिव डिफरेंशिएशन, इसके जो भी क्वेश्चंस आए हुए थे वो मैंने यहाँ पे लिख दिए, एक बार इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। एंड इस वाले क्वेश्चन पे ध्यान मत दीजिएगा, ये मैंने दोबारा से लिख दिया था सेम जैसे कि आपका क्वेश्चन नंबर फोर है, ये वही वाला क्वेश्चन है, तो इसलिए मैंने बाद में कट कर दिया था, ठीक है। उसके बाद में बच्चों चैप्टर है expansions of functions and indeterminate forms, ये आपके सभी 2018 में पूछे गए हैं क्वेश्चंस, एक बार इनका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। एंड हाँ बच्चों ये एक्स है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद में देखिए बच्चों 2017 पे आते हैं तो उसमें सक्सेसिव डिफरेंशिएशन के जो भी क्वेश्चंस आपके 2017 में पूछे गए हैं वो सभी यहाँ पे लिखे हुए हैं मैंने।
एंड फाइव नंबर पे देखिए फाइव नंबर पे मैंने लिखा हुआ है example number thirteen fourteen fifteen sixteen and seventeen ये पांचों ही एग्जाम्पल्स बच्चों आपके टू थाउजेंड सेवनटीन में पूछे गए हैं तो आपको ये पांचों ही एग्जाम्पल्स करने हैं। प्लस मैंने लिखा हुआ है PDF link in description of video यानी कि बच्चों जब मैंने आपको ये वाला चैप्टर कराया था सक्सेसिव डिफ्रेंशिएशन तो उसमें बच्चों मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ था पीडीएफ का, एग्जांपल्स की पीडीएफ का। तो अगर आपकी बुक में आपको ये वाले एग्जांपल्स नहीं मिलते हैं, ठीक है, यानी कि अगर आपके पास में कृष्णा पब्लिकेशन की बुक है तो उसमें आपका thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen आपको एज it is मिल जाएंगे। लेकिन अगर आपके पास में कृष्णा पब्लिकेशन से अदर किसी भी पब्लिकेशन की बुक है तो आप प्लीज़ उन वाली वीडियोज़ का एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, ठीक है। सक्सेसिव डिफ्रेंशिएशन के नेम से प्लेलिस्ट बनी हुई, जो वीडियो मैंने वहाँ पे क्वेश्चंस आपको कराए हुए हैं एक्सरसाइज के, तो उन वीडियो के डिस्क्रिप्शन में बच्चों एग्जांपल्स की पीडीएफ का लिंक मैंने डाला हुआ है, तो वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। सो जो भी आपका एग्जाम्पल thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen होगा एक बार उनको देख लेना, ठीक है। देखिए बच्चों उसके बाद 2017 में आपका चैप्टर है expansion of functions and indeterminate forms. तो इसके जो भी क्वेश्चन आपके 2017 में पूछे गए हैं वो मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं, एक बार इनका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, ठीक है। सो देखिए बच्चों जितने भी क्वेश्चंस थे मैंने आपको प्रोवाइड करा दिए हैं। अब आपकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि इन सभी क्वेश्चंस को आपको अच्छे से कवर करना है, प्लस जितने भी एग्जाम्पल्स हैं वो आपको अपनी बुक से एक भी एग्जाम्पल नहीं छोड़ना है, ठीक है। अच्छे से अपनी प्रिपरेशन कीजिए क्योंकि एग्जाम्स आपके आने वाले हैं बिल्कुल। और जो आपकी सेकंड सेमेस्टर की क्लास है वो बच्चों हम फर्स्ट मार्च से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। सो आप सभी ज़्यादा परेशान मत होइए कि मैम सेकंड सेमेस्टर की क्लास स्टार्ट कब कर रहे हो, कीजिए कीजिए। तो आप सभी को बस एक यही रिप्लाई है, बता देना अपने फ्रेंड्स वगैरह को भी जिनके कमेंट्स आ रहे हैं तो कि आपके जो सेकंड सेमेस्टर की क्लास है वो बच्चों फर्स्ट मार्च से स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। सो इस video में बस इतना ही। अगर आपको video अच्छी लगी हो तो video को लाइक कर देना, अपने फ्रेंड्स के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स हमारे साथ में जुड़ सकें। अगर आप चैनल पर नहीं हो या फिर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, धन्यवाद।